और अब आपको सुनाते हैं बीएसपी सुप्रीमो मायावती नए साल के मौके पर क्या कुछ कह रही हैं।
श्री कांशीराम जी आदि को भी पूरे तय दिल से नमन करती हूँ, जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी यहाँ अपने देश में समतामूलक समाज व्यवस्था बनाने में वह काफ़ी हद तक यहाँ धर्म निरपेक्षता को भी मजबूत बनाने में समर्पित की है, जिनके पद चिन्हों पर ही हम आज नव वर्ष पर बीएसपी के अपने सभी अनुयायियों एवं शुभ चिंतकों को तथा उत्तर प्रदेश सहित पूरे देशवासियों को भी नव वर्ष 2020 की अपनी हार्दिक बधाई एवं अनेकों शुभकामनाएं देती हूँ। साथ ही कुदरत से ये भी कामना करती हूँ कि इस बार का नववर्ष पिछले वर्ष की तरह अति दुखदाई व अति कष्टदायी न हो, जबकि पिछला वर्ष सन 2019 का बीजेपी, खासकर बीजेपी व इनकी केंद्र व राज्य सरकारों की विशेषकर सांप्रदायिक व संकीर्ण सोच एवं कार्यशैली होने की वजह से ज़्यादातर ये विभाजनकारी व भारतीय संविधान को कमज़ोर करने वाला तथा जाते जाते ये काफ़ी हिंसात्मक वर्ष हिंसात्मक वर्ष भी रहा है। यह है अपने देश के लिए अति दुर्भाग्यपूर्ण एवं अति चिंता की भी बात है। इसके साथ ही आज मैं ये भी कहना जरूरी समझती हूँ कि देश में अपने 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 राजनीतिक स्वार्थ में कुछ पार्टियों में बैठे जिम्मेवार लोगों को भी ये कतई नहीं भूलना चाहिए कि अपना भारत देश एक धर्म निरपेक्ष देश भी है। यहाँ विभिन्न धर्मों को मानने वाले लोग रहते हैं, उनकी अपनी जीवन शैली की अपनी अपनी संस्कृति व तौर तरीके हैं। ऐसे में हमें उनके किसी भी मामले में दखल नहीं देना चाहिए। अर्थात हमें यहाँ सभी धर्मों की संस्कृति व सभ्यता का पूरा पूरा सम्मान करना चाहिए, तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। इसके साथ ही किसी किसी भी मामले में विरोध करने का तरीका भी ऐसा होना चाहिए जिससे यहाँ किसी भी धर्म को मानने वाले लोगों की धार्मिक भावनाओं को कोई ठेस ना पहुँचे और देश में अमन चैन व सौहार्द का फिर वातावरण बना रहे। तो इसी अनुरोध के साथ मैं पुनः पूरे देशवासियों को नव वर्ष की शुभकामनाएं देते हुए अपनी बात यहीं समाप्त करती हूँ। धन्यवाद। आपका।
सुन रहे थे, उन्होंने नए वर्ष की शुभकामनाएं दी और साथ ही साथ लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की। साथ ही साथ बिना नाम लिए बीजेपी पर हमला बोला, सरकार पर हमला बोला, प्रदर्शनकारियों पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा भी कहा कि जिस तरह से 2019 कष्टदायी बीता है, उस तरह से 2020 न बीते ऐसी आशा करती हैं।